तेख चले बजार पे एक और एक्सपोर्ट कप जोड़ने का वक्त आ गया है मेरे साथ बुनेंजा पोटफोलियो के पुनीत किन रा जोड़े हैं पुनीत हाई गुड मॉर्निंग तो मुझे लगता है कि अब यहां से कुछ कॉन्सोलिडेशन या उपर के लेवल से प्रोफिल्ट बुकिंग देखने को मिल सकती है पर अगर चार्ट सेटप की बात पर तो ट्रेंड उपर का है मोमेंटम अच्छा बना हुआ है और जो टार्गेट बनता है वो एक बाद निफ्टी में देखने का जुरूर मिलेगा आज एशिया थोड़ सा फ्लाट रेट कर रहा है तो मुझे लगता है कि निफ्टी की ओपनिंग फ्लाट ही होगी और उस ओपनिंग में निफ्टी को बाई करने ही रहा दूँगा निफ्टी को बाई कर सकते हैं 85-20 के आजपास आपका टार्गेट बनेगा 8600 और स्टोप लोस नीचे थोड़ सा डीप लगाना पड़ेगा क्योंकि मार्गेट पहले से थोड़ी ओवर बोट है और काई डियमें से दूर है तो 84-40 का स्टोप लगा के रखे हैं पुनीद भी मानते हैं खरदारी करके चलें 8600 के टागेट के लिए अनल ने भी एविंच्वल यही टागेट अप्रोच करने की सला दिया है पर 85-00 के आजपास या मार्केट अगर अगर फ्लाट ओपनिंग होती है तो पुनीद कह रहा है वहाँ पे आप बाइंग करें जब टाटा केमिकल में अच्छी स्टन देखने को मिली गए है अच्छे बोली माई है एक अच्छा बेखाउट हुआ है तो मुझे लगता है इसे भी बाइख कर सकते हैं आपका टागेट बनेगा 462 नीचे स्टोप्रोच 443 का लगा कर रखें ओके पुनीच बावब धनिवाद स्टोप उसे वक्त निकालने के लिए तो निफ्टी में पुनीच कहते हैं खरदारी करके चलें 8600 के टागेट्स के लिए और जो स्टोप्स पिस एक आइडियाज खरदारी करने की रणनीती है एक्सेस बैंक खरदारी करके चलें 577 के पार्टा केमिकल्स में 462 के लक्ष के लिए आप अपरोच कर सकते हैं लेकिन तो निफ्टी में पुनीर की आज स्टॉक्स पर सब्सक्राइब नहीं थी पूजाने कुछ और एक्सपोर्ट से आज सुभी बात करी